नमस्कार, मैं हूँ आंचल और आप देख रहे हैं db live. इस वक्त बड़ी खबर तेलंगाना से आ रही है। तेलंगाना में Congress कार्यकर्ताओं की तरफ से जीत का जश्न मनाया जा रहा है। जो रुझान सामने आ रहे हैं उसमें Congress को बढ़त मिल रही है। बहुमत का आंकड़ा Congress ने पार कर लिया है, जिसके बाद से ही लगातार Congress कार्यालय में जश्न का माहौल बना हुआ है। और इसके साथ ही Rahul Gandhi, सोनिया गांधी और रेवंत रेड्डी की तस्वीर, उनके जो पोस्टर बैनर लगे हुए हैं, उनका रुद्राभिषेक किया जा रहा है। ये तस्वीरें सीधे तेलंगाना Congress कार्यालय से आ रही हैं। आप देख रहे हैं किस तरीके से जश्न का माहौल है। जश्न के साथ साथ Rahul Gandhi, सोनिया गांधी और प्रदेश अध्यक्ष तेलंगाना के Congress के रेवंत रेड्डी के तस्वीर को किस तरीके से दूध से नहलाया जा रहा है, उनका अभिषेक किया जा रहा है। अब आपको बता दें कि तेलंगाना में पहले से ये साफ हो गया था कि Congress मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है और कहीं ना कहीं Congress की सरकार बनती हुई नजर आ रही है। अब चारों राज्यों के जो आंकड़े आए हैं उसमें सबसे पहले अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश और राजस्थान में काफी Congress को निराश करने वाले रुझान सामने आ रहे हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में जो मामला है वो 50-50 का लग रहा है, फंसा हुआ मामला नजर आ रहा है। तो तेलंगाना में Congress को बहुमत मिलती हुई नजर आ रही है, बहुमत मिलता हुआ Congress को नजर आ रहा है और जिसके बाद से ही जश्न का माहौल है। वहीं रेवंत रेड्डी के घर की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। उनके घर पर पुलिस वालों का जमावड़ा लग गया है और इसके साथ ही कई बड़े ऑफिसर भी रेवंत रेड्डी से मिलने पहुंच चुके हैं। इससे पहले रेवंत रेड्डी भी कॉन्फिडेंस के साथ ये बता रहे थे कि 9 दिसंबर को मुलाकात करेंगे और बताया ये भी जा रहा है, सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि 9 दिसंबर को सरकार का गठन हो सकता है और उसी दिन तेलंगाना में सरकार बन सकती है। रेवंत रेड्डी जो हैं वो Congress के तरफ से सीएम पद के उम्मीदवार हैं। लगातार इस पर चर्चा होती आई है। तो बताया ये जा रहा है कि अब मुख्यमंत्री तेलंगाना के जो होंगे वो रेवंत रेड्डी ही होंगे। इसके साथ ही आपको एक बड़ी खबर इस वक्त की और भी दे देते हैं कि तेलंगाना के डीजीपी अंजनी कुमार और अन्य पुलिस अधिकारियों ने हैदराबाद में प्रदेश Congress अध्यक्ष रेवंत रेड्डी से उनके आवास पर मुलाकात की है। अब आप समझ सकते हैं कि तेलंगाना में इस वक्त क्या हलचल चल रही है। सरकार बनाने की तैयारियां जो हैं वो शुरू हो गई हैं। इसके साथ ही पर्यवेक्षक जो हैं Congress के वो भी पूरी नजर जो है वो बनाए हुए हैं और किस तरीके से तैनाती जो है वो पूरे तेलंगाना में जहां जहां पर काउंटिंग चल रही है Congress कार्यकर्ताओं, Congress नेताओं की हुई है। और इसके साथ ही बाकी और तीन राज्य जो बचे हुए हैं वहां पर भी लगातार काउंटिंग चल रही है। नतीजे जो हैं वो आ रहे हैं, रुझान जो हैं वो कहीं ना कहीं कभी Congress को परेशान करने वाले तो Congress को कभी खुश करने वाले नजर आ रहे हैं। वहीं बीजेपी जो है उसके लिए भी कुछ मिला जुला नतीजा ही देखने को मिल रहा है। हालांकि मध्य प्रदेश और राजस्थान में बीजेपी बढ़त बनाए हुए है। छत्तीसगढ़ का जो मामला है हमने आपको पहले भी बताया, वहां पर थोड़ा फंसा हुआ लग रहा है, लेकिन तेलंगाना में Congress ने बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। लगातार वो बढ़त बनाए हुए है, सरकार बनाने की तैयारियां वहां चल रही है। देखते रहिए db live, मैं आंचल।